में मुख्यमंत्री डॉक्टर Mohan Yadav ने vijayadashami के अवसर पर शस्त्र पूजन किया। मुख्यमंत्री निवास पर शक्ति, साहस और विजय के प्रतीक के रूप में शस्त्र का पूजन किया गया। मुख्यमंत्री ने पारंपरिक वस्त्र धोती कुर्ता पहनकर वैदिक विधि से शक्ति स्वरूपा मां काली की पूजा अर्चना की है। इस दौरान मुख्यमंत्री की सुरक्षा में तैनात अधिकारी और कर्मचारी भी वहां पर मौजूद रहे। ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, मुख्यमंत्री जब आशीर्वाद लेते हुए नजर आ रहे थे, शस्त्रों की पूजा की गई है। इससे पहले कि ये तस्वीर जो बड़े स्तर पर शस्त्रों की पूजा होनी है, उससे ठीक पहले की आप देखिए आराधना मुख्यमंत्री करते नजर आ रहे हैं मां काली की। पारंपरिक तरीके से शस्त्र पूजन मुख्यमंत्री डॉक्टर Mohan Yadav ने शस्त्र पूजन किया। मोहन सरकार पहली बार बड़े स्तर पर शस्त्र पूजन का आयोजन कर रही है, जिसे लेकर प्रदेश के अलग अलग जिलों में शस्त्र पूजन का आयोजन किया जा रहा है। और इसी क्रम में राजधानी भोपाल में डिप्टी सीएम जगदीश देवड़ा ने शस्त्र पूजन किया। भोपाल पुलिस कमिश्नर हरिनारायण चारी मिश्र भी मौजूद रहे। इस दौरान डिप्टी सीएम जगदीश देवड़ा ने कहा कि सनातन धर्म में Shashtra Puja का आदिकाल से प्रावधान है।
देवी अहिल्या माँ का आज 300वां जन्म अवसर है, उसकी भी बधाई, शुभकामनाएं और उन्हीं को समर्पित आज ये शस्त्र पूजन दशहरा का पर्व मध्य प्रदेश सरकार ने जो आयोजन किया है वो वास्तव में बहुत ही महत्वपूर्ण और गर्व की बात है, क्योंकि शस्त्रों का अपना एक महत्व रहा है। न तो शस्त्र के बिना शास्त्र सुरक्षित रह सकते हैं और न राष्ट्र सुरक्षित रह सकता है। इसलिए शस्त्र का आदिकाल से और हमारे सनातन संस्कृति में बड़ा महत्व है और उसी कड़ी में आज यहाँ पर पुलिस मुख्यालय पर आज यहाँ पर पूजा अर्चना।